हे गाइस वेलकम और welcome back to my YouTube channel. तो गाइस इस वीडियो में आपके लिए हैं कंप्यूटर के ऐसे क्वेश्चन जो कि प्रीवियस ईयर क्वेश्चन पेपर में आ चुके हैं। तो उत्तराखंड में जितने भी एग्ज़ाम होते हैं तो उसमें कंप्यूटर के जितने भी क्वेश्चन आते हैं, वही इसमें हंड्रेड क्वेश्चन लिखे गए हैं जो कि प्रीवियस ईयर पेपर में आपके आ चुके हैं। यूके ट्रिपल एस भी इसको दे चुका है। तो फ्रेंड्स हमारे जो एग्ज़ाम है वो नज़दीक है, इसलिए हमें ज़्यादा से ज़्यादा प्रीवियस ईयर क्वेश्चन पेपर देखने होंगे ताकि हम समझ सकें कि कंप्यूटर के ऐसे कौन से क्वेश्चन हैं जो रिपीट हो रहे हैं और जो भी कंप्यूटर के क्वेश्चन होते हैं वही रिपीट होकर हमारे एग्ज़ाम में भी आते हैं। तो यही इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है, इनको देखना ज़रूरी है। तो सबसे पहला है हमारा कंप्यूटर का जनक या पिता किसे कहा जाता है? बहुत ही इजी ये क्वेश्चन है। इसका राइट आंसर होगा चार्ल्स बेबेज को कंप्यूटर का जनक या पिता कहा जाता है। क्वेश्चन नंबर सेकंड है, सबसे पहले कंप्यूटर का नाम क्या था? या फिर इस तरह से क्वेश्चन पूछ सकते हैं कि सबसे पहले इलेक्ट्रॉनिक कंप्यूटर का नाम क्या था? तो फ्रेंड्स, इसका जो नाम है वो है E N I A C तो ये है सबसे पहला कंप्यूटर जो कि बना था। क्वेश्चन नंबर थर्ड है E N I A C का आविष्कार किस वर्ष हुआ? तो फ्रेंड्स, जो सबसे पहला computer E N I A C था तो इसका जो आविष्कार हुआ था वो हुआ था 1945 में सबसे पहला कंप्यूटर बना। क्वेश्चन नंबर फोर्थ है, विंडोज़ क्या है? विंडोज़ क्या है? तो यहाँ पर ऑप्शन हमें दिए गए हैं, विंडोज़ एप्लीकेशन सॉफ्टवेयर है, यूटिलिटी सॉफ्टवेयर, ऑपरेटिंग सॉफ्टवेयर, या फिर क्वेश्चन यहाँ पे ऑप्शन आपका फोर्थ होगा हार्डवेयर। तो आपको कैसे पता लगाना होगा, जो विंडोज़ होती हैं वो आपके कंप्यूटर में ही होती हैं, कंप्यूटर में पहले से होती हैं। और विंडोज़ का यूज़ हम क्यों करते हैं? ऑपरेटिंग करने के लिए करते हैं, ऑपरेट करते हैं। तो ऑपरेटिंग सिस्टम यहाँ पर विंडोज़ कहलाएगा। क्वेश्चन नंबर फिफ्थ है, कंप्यूटर की कितनी पीढ़ियाँ होती हैं? पीढ़ियाँ यानी कि जनरेशन्स। तो अभी तक कंप्यूटर की कितनी पीढ़ियाँ आ चुकी हैं? अभी तक कंप्यूटर की पांच पीढ़ियाँ आ चुकी है, यानी कि अब five G, five fifth generation जो है वो आ चुकी है। बहुत से लोगों के बाद फिफ्थ जनरेशन वाला फ़ोन भी होगा। क्वेश्चन नंबर सिक्स है, भारत में सबसे पहले किस कंप्यूटर को बनाया गया था? विश्व में तो आपका E N I A C को बनाया गया है 1945 में, लेकिन सबसे पहला भारत का कंप्यूटर जो बना था वो था सिद्धार्थ। सिद्धार्थ नाम का कंप्यूटर था। क्वेश्चन नंबर सेवन्थ है, विश्व कंप्यूटर साक्षरता दिवस कब मनाया जाता है? तो विश्व कंप्यूटर साक्षरता दिवस मनाया जाता है 2 दिसंबर को। 2 दिसंबर को विश्व कंप्यूटर साक्षरता दिवस मनाया जाता है। क्वेश्चन नंबर एट्थ है, कंप्यूटर की पहली पीढ़ी में किसका इस्तेमाल किया गया था? तो कंप्यूटर की जब फर्स्ट जनरेशन बनी थी तब इसको बनाने में किसका इस्तेमाल किया गया था? राइट आंसर इसका होगा वैक्यूम ट्यूब का।
नेक्स्ट क्वेश्चन है क्वेश्चन नंबर नाइन्थ, कंप्यूटर की जब टू जी सेकेंड जनरेशन आई तो इसको बनाने में किसका इस्तेमाल हुआ था? इसको बनाने में आपका इस्तेमाल हुआ था ट्रांजिस्टर का, ट्रांजिस्टर का इस्तेमाल हुआ था। इसी तरह से फ़र्स्ट वाला मैंने आपको बताया जिसमें वैक्यूम ट्यूब क्या हुआ था, दूसरे वाले में ट्रांजिस्टर का हुआ था और तीसरे वाले का पूछते हैं तो इंटीग्रेटेड चिप का हुआ था। अब नेक्स्ट क्वेश्चन है जिसमें पूछा गया है कंप्यूटर की तीसरी पीढ़ी में आ, किसका इस्तेमाल हुआ था, तो राइट आंसर इसका होगा, अभी मैंने आपको बताया इंटीग्रेटेड चिप का इस्तेमाल। तो ये यहाँ यहाँ पे हमसे तीन जनरेशन पूछ ली गई हैं। अब हमसे पूछा है चौथी जनरेशन जो कि है फोर्थ, फोर जी। हम फोर जी फोन्स का इस्तेमाल करते थे, तो फोर जी जो है उसमें आपका हुआ है माइक्रो प्रोसेसर का इस्तेमाल। तो आपको फर्स्ट से लेके याद होना चाहिए, पहली में आपका वैक्यूम ट्यूब, दूसरी में ट्रांजिस्टर, तीसरी में इंटीग्रेटेड चिप और चौथी में माइक्रो प्रोसेसर का इस्तेमाल किया गया। नेक्स्ट देख लेते हैं क्वेश्चन नंबर ट्वेल्व है, पीसी का पूरा नाम क्या है? पीसी का पूरा नाम क्या होगा? Personal computer. राइट आंसर होगा option two, personal computer. Next question है हमारे पास क्वेश्चन नंबर थर्टीन, कंप्यूटर का हिंदी नाम क्या है? कंप्यूटर का हिंदी नाम होता है संगणक, यानी कि गणना करने वाला संगणक होता है। क्वेश्चन नंबर फोर्टीन है, निम्नलिखित में से लेजर क्या है? यहाँ पर ऑप्शन हमारे पास है प्रिंटर, स्कैनर, कीबोर्ड या पेन ड्राइव। तो लेजर क्या होता है? प्रिंटर होता है, laser printer. Question number fifteen है, निम्नलिखित में से आउटपुट डिवाइस कौन सी है? तो आउटपुट इनपुट डिवाइसेस से भी क्वेश्चन बनते हैं। तो देखिए आउटपुट कौन सी है, इसमें से आउटपुट बतानी है। तो आपका जो कीबोर्ड होगा इनपुट है, माउस इनपुट है, माइक्रोफोन भी इनपुट डिवाइस है, लेकिन प्रोजेक्टर जो होता है वो हमको आउटपुट देता है, क्योंकि जब क्लास में प्रोजेक्टर लगा होता है तो अब हमें ब्लैक बोर्ड में कुछ वहाँ पे इमेजेस दिखने लगती हैं। तो ये है प्रोजेक्टर का काम जो कि हमें आउटपुट देता है, इसलिए ये आउटपुट डिवाइस है। क्वेश्चन नंबर सिक्सटीन है, निम्न में से इनपुट डिवाइस कौन सी है? तो इनपुट डिवाइस कौन सी होगी? मॉनिटर, प्रोजेक्टर, प्रिंटर। तो ये तीनों तो आपकी आउटपुट डिवाइस हैं, क्योंकि मॉनिटर में भी हमको क्या स्क्रीन पे हमें आउटपुट दिखता है, प्रोजेक्टर में भी, और प्रिंटर से भी हम कोई भी हार्ड कॉपी निकाल सकते हैं। तो कोई आपका ऑप्शन जो फोर्थ है, देखिए स्कैनर जो होगा राइट आंसर होगा, स्कैनर जो है हमारे इनपुट डिवाइस है, ठीक है, इनपुट डिवाइस है। क्वेश्चन नंबर सेवनटीन है, निम्न में से इमेज फाइल फॉर्मेट कौन सा है? तो जब भी आप इमेज लेते होंगे तो आप उसकी अगर डिटेल में चेक करें तो वहां पर क्या लिखा जाता है, जेपीजे, जेपीजे फॉर्मेट रहता है, या फिर फॉर्म भरते वक्त भी बोला जाता है जेपीजे।
फॉर्मेट में आपको जो फ़ोटो और सिग्नेचर है अपलोड करने हैं तो यहाँ पर ऑप्शन थ्री राइट आंसर होगा। अब पूछा है एम पी फोर कौन सा फ़ाइल फॉर्मेट है? तो एम पी फोर कौन सा फ़ाइल फॉर्मेट होता है? वीडियो फ़ाइल फॉर्मेट, ठीक है। एम पी थ्री कौन सा होता है? ऑडियो वाला, और एम पी फोर होता है वीडियो फ़ाइल फॉर्मेट। तो फ्रेंड्स क्वेश्चन नंबर नाइनटीन है, निम्न में से ऑपरेटिंग सिस्टम है, यानी कि जो कंप्यूटर में ऑपरेट करता है, तो ये है विंडोज़। विंडोज़ जो है कंप्यूटर का ऑपरेटिंग सिस्टम है, ये क्वेश्चन अभी ऊपर भी आया था। क्वेश्चन नंबर ट्वेंटी है, निम्न में से कौन सा एक ऑपरेटिंग सिस्टम नहीं है? तो लिनक्स, एम एस डॉस और एम एस विंडोज़, ये तीनों ही कंप्यूटर के ऑपरेटिंग सिस्टम है, जबकि D B M S computer का ऑपरेटिंग सिस्टम नहीं है। क्वेश्चन नंबर ट्वेंटी वन है, बाइनरी नंबर सिस्टम में कितने अंक होते हैं? तो बाइनरी में क्या होते हैं? ज़ीरो और वन होते हैं, दो नंबर यहाँ पर होते हैं, ऑप्शन ए हमारा ठीक होगा। कंप्यूटर का दिमाग किसे कहा जाता है? कंप्यूटर का दिमाग कहा जाता है सीपीयू को। इसकी फुल फॉर्म पूछेंगे तो central processing unit right answer होगा। क्वेश्चन नंबर ट्वेंटी टू है, सीपीयू का पूरा नाम क्या है? इसका पूरा नाम होता है central processing unit. Question number twenty four है, ऑपरेटिंग सिस्टम क्या है? ऑपरेटिंग सिस्टम क्या है? तो फ्रेंड्स जो भी हमारे सिस्टम में सॉफ्टवेयर होता है उसको ऑपरेटिंग सिस्टम कहा जाता है, क्योंकि सिस्टम में वो ऑपरेट करने का काम करता है। क्वेश्चन नंबर ट्वेंटी फाइव है, आधुनिक कंप्यूटर की खोज किस वर्ष की गई? आधुनिक कंप्यूटर का पूछें तो देखिए राइट आंसर यहाँ पर होगा 1946 में आधुनिक कंप्यूटर की खोज की गई थी। नेक्स्ट क्वेश्चन है, कंप्यूटर किस भाषा को समझता है? कंप्यूटर जिस भाषा को समझता है बताना है, तो यहाँ पर ऑप्शंस में मशीन लैंग्वेज, मशीनी भाषा को कंप्यूटर समझता है। कौन कुछ समझ, कौन कुछ समय के लिए डेटा को स्टोर करके रखता है, यानी कि सिर्फ कुछ ही समय के लिए कौन सा ऐसा है मेमोरी, तो ये होगी रैम, जो कि रैंडम एक्सेस मेमोरी कहलाती है। ये कुछ टाइम के लिए स्टोर करती है और लाइट चले जाने पर इससे सारा डेटा डिलीट हो जाता है। अब है कौन हमेशा के लिए डेटा को स्टोर करके रखता है, तो ये है रीड ओनली मेमोरी रोम, जो कि लाइट जाने पर भी डेटा को स्टोर करके रखता है। अब हमसे पूछा है डब्ल्यू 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 का आविष्कारक कौन है, तो इसके आविष्कारक हैं Tim Berners Lee. Important question है। क्वेश्चन नंबर थर्टी है, सबसे तेज कंप्यूटर कौन सा है? तो फ्रेंड्स सभी पत, को पता ही होगा, सुपर कंप्यूटर जो होता है सबसे तेज कंप्यूटर होता है। गूगल क्या है? गूगल एक तरह का सर्च इंजन है जहाँ हम विभिन्न चीजें सर्च कर सकते हैं।
निम्नलिखित में से कौन सर्च इंजन नहीं है? तो गूगल पर हम सर्च कर सकते हैं, बिंग और याहू पर भी कर सकते हैं, लेकिन विकीपीडिया पर नहीं है, ये एक सर्च इंजन नहीं है। क्वेश्चन नंबर थर्टी थ्री है, डॉक्यूमेंट को सेव करने के लिए किस कमांड का इस्तेमाल किया जाता है? तो डॉक्यूमेंट को सेव करने के लिए कंट्रोल प्लस एस का इस्तेमाल किया जाता है। सिलेक्ट करने के लिए कंट्रोल प्लस ए का इस्तेमाल किया जाता है। कॉपी करने के लिए कंट्रोल प्लस सी का इस्तेमाल किया जाता है। प्रिंट करने के लिए कंट्रोल प्लस पी और अगर कट करना है तो कंट्रोल प्लस एक्स, कट के लिए होता है कंट्रोल प्लस एक्स, और अगर पेस्ट करना है तो कंट्रोल प्लस वी का इस्तेमाल किया जाता है। तो इस तरह से शॉर्टकट कीज भी आपको पता होनी चाहिए। नेक्स्ट क्वेश्चन है, डॉक्यूमेंट में मौजूद टेक्स्ट को कट करने के लिए किस कमांड का उपयोग किया जाता है? तो ये है कंट्रोल प्लस एक्स। नेक्स्ट है, डॉक्यूमेंट में मौजूद टेक्स्ट को कॉपी करने के लिए किस कमांड का उपयोग किया जाता है? तो यहाँ पर होगा कंट्रोल प्लस सी का इस्तेमाल। क्वेश्चन नंबर थर्टी सिक्स है, डॉक्यूमेंट को प्रिंट करने के लिए किस कमांड का प्रयोग किया जाता है? तो यहाँ किया जाता है कंट्रोल प्लस पी का इस्तेमाल। नेक्स्ट क्वेश्चन है, भारत में इंटरनेट की शुरुआत किस वर्ष हुई? तो भारत में इंटरनेट कब से शुरू हुआ है? 1995 से इंटरनेट की शुरुआत हुई थी, तो ज़्यादा पुराना नहीं है इंटरनेट। अब पूछा है कीबोर्ड में फंक्शन की कितनी होती है? तो अगर आपने कीबोर्ड को पूरा देखा होगा तो उसमें F1 से लेकर F12 तक कीज होती हैं, इनको ही फंक्शन की कहा जाता है। ठीक है, क्वेश्चन नंबर थर्टी नाइन है, डॉस का पूरा नाम हमको बताना है, डॉस का। तो ये होगा डिस्क ऑपरेटिंग सिस्टम को डॉस कहा जाता है। विंडोज का पहला वर्जन कौन सा था? जो फर्स्ट वर्जन विंडो का आया था वो था window one. Question number forty one है, एम एस वर्ड क्या है? तो जो कंप्यूटर में वर्ड होता है जिस पर कि हम कोई भी फाइल बनाते हैं, डेटा बनाते हैं, तो वो होता है आपका एप्लीकेशन सॉफ्टवेयर, क्योंकि वो कंप्यूटर का सिस्टम सॉफ्टवेयर नहीं होता है, उसको हम फ़ोन में भी डाउनलोड कर सकते हैं, वो एक ऐप होता है जिसको प्ले स्टोर से डाउनलोड किया जा सकता है। क्वेश्चन नंबर फोर्टी टू है, निम्नलिखित में से हार्डवेयर डिवाइस नहीं है। तो इनमें से पूछा है हार्डवेयर कौन नहीं है। तो हार्डवेयर वो होते हैं जिनको हम छू सकते हैं, देख सकते हैं, जैसे कि मॉनिटर को हम छू सकते हैं, सीपीयू को छू सकते हैं, माउस को छू सकते हैं, लेकिन एक्सेल को नहीं छू सकते। एक्सेल को छुएंगे तो आप मॉनिटर को छू लेंगे, तो इसलिए एक्सेल जो है एक तरह की प्रोग्रामिंग है, सॉफ्टवेयर है, इसको हम एक तरह का सॉफ्टवेयर कह सकते हैं। अब है नेक्स्ट क्वेश्चन नंबर फोर्टी थ्री, जिसमें पूछा है एक मेगाबाइट में एक एमबी में कितने बाइट होते हैं। तो एक एमबी में पूछा है, एक एमबी अगर हमारे पास नेट होता है तो इसका मतलब एक हज़ार चौबीस के बी किलोबाइट होगा।
एक एमबी में एक हज़ार चौबीस किलोबाइट होते हैं। इस तरह के क्वेश्चन बनते हैं। अब है एक केबी में कितने बाइट होते हैं? अब एक केबी में कितने बाइट होंगे? एक हज़ार चौबीस बाइट। एक केबी बनती है एक हज़ार चौबीस बाइट से। तो राइट आंसर क्या होगा? Option three. Question number forty five है, कंप्यूटर में कौन सी यूनिट होती है? Memory unit, control unit, arithmetic logic unit. तो ये सभी यूनिट्स कंप्यूटर में होती है। उपरोक्त सभी राइट आंसर होगा। विश्व का सबसे पहला सुपर कंप्यूटर कब बना? विश्व का सबसे पहला सुपर कंप्यूटर बना था 1976 में। क्वेश्चन नंबर 47 है, डॉट मैट्रिक्स क्या है? डॉट मैट्रिक्स है एक तरह का प्रिंटर। क्वेश्चन नंबर 48 है, मदरबोर्ड के भागों में डेटा का आदान प्रदान किसके कारण होता है? तो यहाँ पर आदान प्रदान की बात हो रही है, यहाँ पर बस का यूज किया जाएगा मदरबोर्ड के डेटा का आदान प्रदान करने के लिए। क्वेश्चन नंबर 49 है, निम्नलिखित में से कौन सी वैज्ञानिक कंप्यूटर भाषा है? वैज्ञानिक कंप्यूटर भाषा है फोरट्रॉन। फोरट्रॉन ये है computer language. Question number fifty है, कंप्यूटर में किसी शब्द की लंबाई किसमें मापते हैं? लंबाई मापने के लिए पूछा है तो इसका राइट आंसर होगा बिट। बिट में कंप्यूटर के शब्दों की लंबाई मापी जाती है। क्वेश्चन नंबर फिफ्टी वन है, डब्ल्यू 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 का पूरा नाम क्या है? तो इसका पूरा नाम होगा वर्ल्ड वाइड वेब, जिसकी खोज की थी टिम बर्नर्स ली ने। क्वेश्चन नंबर फिफ्टी टू है, एच टी टी पी का पूरा नाम क्या है? इसका पूरा नाम होता है hyper text transfer protocol. Next है question number fifty three, Tally software का उपयोग निम्न में से किसमें किया जाता है? तो इसका उपयोग किया जाता है अकाउंटिंग के वर्क में टैली का प्रयोग किया जाता है। डीवीडी का पूरा नाम पूछा है, डीवीडी का पूरा नाम होता है digital versatile disc. Question number CD, question number fifty five है, सीडी का पूरा नाम क्या है? सीडी का पूरा नाम होता है कॉम्पैक्ट डिस्क। तो राइट आंसर हो जाएगा कॉम्पैक्ट डिस्क। वह प्रोग्राम जो उच्च स्तरीय भाषा को मशीन भाषा में बदल देती है, हाई लेवल लैंग्वेज को मशीन लैंग्वेज में जो बदल देता है उसे कहते हैं कंपाइलर। ये मैंने आपको पहले वीडियो में भी बताया था जिसमें मैंने कंप्यूटर के इंपॉर्टेंट क्वेश्चन बताए थे। क्वेश्चन नंबर 57 है, इंटरनेट में भेजे जाने वाले संदेश या मेल को क्या कहते हैं? इसे कहते हैं ईमेल। तो इंटरनेट द्वारा भेजे गए मैसेजेस को ईमेल कहा जाता है। यूएसबी की खोज किसने की थी? यूएसबी की खोज की अजय भट्ट ने। क्वेश्चन नंबर 59 है, रैम का पूरा नाम क्या होगा? इसका नाम होगा random access memory. Random access memory. तो हमारा जो क्वेश्चन ऑप्शन फोर्थ है रैंडम एक्सेस मेमोरी ठीक होगा। रोम का भी पूरा नाम पूछ लिया गया है, जिसका होता है read only memory. Question number sixty one में वाईफाई का पूरा नाम पूछा है, इसका पूरा नाम होता है wireless fidelity. Question number sixty two में निम्नलिखित में से इसका इस्तेमाल, किसका इस्तेमाल डेटा को स्टोर करने के लिए किया जाता है? तो यहाँ पर पेन ड्राइव में हम बहुत सारी फोटोज, वीडियोस रखते हैं, तो यहाँ पर ही हम डेटा को स्टोर करते हैं। क्वेश्चन नंबर सिक्सटी थ्री में गणितीय कार्यों के परफॉर्म के लिए किया जाता है एएलयू का प्रयोग, जिसकी फुल फॉर्म पूछ लेंगे तो अर्थमेटिक लॉजिक यूनिट होता है। क्वेश्चन नंबर सिक्सटी फोर है, निम्न में से एप्लीकेशन सॉफ्टवेयर कौन है? कंपाइलर, असेंबलर, डिबगर, ये लैंग्वेज से संबंधित है। और एम एस पेंट जो है वो एप्लीकेशन सॉफ्टवेयर है, यानी कि एक तरह का ऐप है एम एस पेंट, जिसको डाउनलोड किया जा सकता है। निम्न में से सिस्टम सॉफ्टवेयर कौन है? तो सिस्टम का सिस्टम का सॉफ्टवेयर कौन है यहाँ पे? तो इनमें से होगा लिनक्स जो है सिस्टम सॉफ्टवेयर है। क्वेश्चन नंबर सिक्सटी सिक्स है, जॉयस्टिक का इस्तेमाल किसमें किया जाता है? जॉयस्टिक का इस्तेमाल ज़्यादातर गेमिंग्स के लिए किया जाता है। क्वेश्चन नंबर सिक्सटी सेवन में बोला है take track ball input device है, तो यस ट्रैक बॉल जो है इनपुट डिवाइस है। क्वेश्चन नंबर सिक्सटी एट है, ए एल यू मेमोरी का हिस्सा है, अर्थमेटिक लॉजिक यूनिट मेमोरी का हिस्सा है, नहीं ये मेमोरी का हिस्सा नहीं है, तो यहाँ पर असत्य राइट आंसर होगा। क्वेश्चन नंबर सिक्सटी नाइन, निम्नलिखित में से कौन वॉलेटाइल मेमोरी है? तो random access memory RAM volatile memory होती है। क्वेश्चन नंबर सेवेंटी है, हार्डवेयर बिना डिवाइस ड्राइवर के काम कर सकता है? नहीं, हार्डवेयर जो है बिना डिवाइस ड्राइवर के काम नहीं कर सकता, असत्य यहाँ पर होगा। क्वेश्चन नंबर सेवेंटी वन है, डीवीडी सीडी की तुलना में ज़्यादा मेमोरी स्टोर करती है, तो यस राइट आंसर है, जो कि डीवीडी होती है सीडी के ज़्यादा तुलना में ज़्यादा मेमोरी को स्टोर कर सकती है। नेक्स्ट है, निर्देशों का समूह होता है। निर्देश जहाँ पर बहुत सारे इंस्ट्रक्शंस होते हैं तो उसको क्या कहते हैं? प्रोग्राम कहते हैं। तो राइट आंसर होगा प्रोग्राम। क्वेश्चन नंबर सेवेंटी थ्री है, कंप्यूटर स्क्रीन में दिखने वाली सबसे छोटी इकाई क्या होती है? तो कंप्यूटर स्क्रीन में जब हम जूम करते हैं तो उसके पिक्सल्स फटने लगते हैं। पिक्सल वर्ड आपने सुना होगा, तो राइट आंसर होगा इसमें पिक्सल। कंप्यूटर चिप किससे बनी रहती है? तो यहाँ पर कुछ मटेरियल दिए गए हैं जिसमें कि सिलिकॉन से कंप्यूटर चिप बनी होती है। नोटपैड का एक्सटेंशन क्या होता है? नोटपैड का जो एक्सटेंशन होता है वो dot T X T text होता है। क्वेश्चन नंबर सेवेंटी सिक्स है, बायोस का इस्तेमाल किसके द्वारा किया जाता है? इसका इस्तेमाल किया जाता है ऑपरेटिंग सिस्टम के द्वारा।
क्वेश्चन नंबर सेवेंटी सेवन है, बूटिंग का मतलब क्या होता है? बूटिंग का मतलब होता है आ, किसी भी कंप्यूटर को रीस्टार्ट कर देना। तो राइट आंसर होगा option fourth, option third, computer को रीस्टार्ट कर देना, ठीक है। सॉरी, जो फर्स्ट वाले ऑप्शन में ये लिखा है कंप्यूटर को रीस्टार्ट करना। क्वेश्चन नंबर सेवेंटी एट है, कंप्यूटर में सीपीयू कहाँ स्थित होता है? सीपीयू कहाँ स्थित होता है? सिस्टम में होता है, कंप्यूटर के सिस्टम यूनिट में। क्वेश्चन नंबर सेवेंटी नाइन है, जो कि मैंने आपको पहली वीडियो में बताया था कि कंप्यूटर में पोर्ट का इस्तेमाल क्यों किया जाता है। इसका इस्तेमाल किया जाता है दूसरी डिवाइस को कनेक्ट करने के लिए। कंप्यूटर के जो अन्य पेरिफेरल्स डिवाइस होते हैं तो उनको कनेक्ट करने के लिए पोर्ट का इस्तेमाल किया जाता है। क्वेश्चन नंबर एट्टी है, निम्नलिखित में से कंप्यूटर किस भाषा को समझ सकता है? ये समझ सकता है आपकी बाइनरी लैंग्वेज को, ज़ीरो वन बिट्स होते हैं जिसमें। तो यहाँ पर 80 क्वेश्चंस ही हैं जो कि प्रीवियस ईयर क्वेश्चन पेपर में आ चुके हैं। तो फ्रेंड्स आई होप आपके लिए वीडियो हेल्पफुल रही होगी। इसी तरह से हमें और भी प्रीवियस ईयर क्वेश्चन ढूँढने हैं जिसमें देखना है कि कंप्यूटर के कौन कौन से क्वेश्चन आ चुके हैं, क्योंकि यही क्वेश्चन आपके बार बार हर एग्जाम में रिपीट हो रहे हैं। तो फ्रेंड्स आई होप वीडियो आपके लिए हेल्पफुल रही होगी। आपको वीडियो पसंद आए तो वीडियो को लाइक, शेयर और चैनल को सब्सक्राइब जरूर करना।